नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, काले धागे का रहस्य क्या है? क्या आप जानते हैं एंशंट टाइम से ही काले धागे को पहनने की प्रथा क्यों मानी जाती है? आपने भी कई लोगों के पैर में kala dhaga जरूर देखा होगा। आखिर लोग kala dhaga अपने हाथ में और कलाई में क्यों पहनते हैं? दोस्तों, इसके पीछे बहुत बड़ी मिस्ट्री है जो आप सभी को अवश्य जान लेनी चाहिए। kala dhaga केवल ईवल आई से अर्थात नजर दोष से बचने के लिए पहना नहीं जाता, बल्कि इसके अलावा इसके अनेक चमत्कारिक फायदे हैं। अगर इसे सही तरीके से अभिमंत्रित करके पहना जाए तो ये आपके भाग्य को परिवर्तित कर सकता है, आपके जीवन को बेटर बना सकता है, आपके जीवन में चल रही हर प्रकार की प्रॉब्लम्स को घंटों में दूर कर सकता है। एक काले धागे में इतनी एनर्जी होती है कि ये आपको हर प्रकार की नेगेटिव एनर्जी से, ईवल पावर्स से अर्थात बुरी शक्तियों से आपको प्रोटेक्ट करता है। बल्कि kala dhaga एक प्रकार का प्रोटेक्टिव कवर अर्थात रक्षात्मक कवच बनाता है। लेकिन इसे पहनने की सही विधि के बारे में आपको पता होना चाहिए। कई लोग kala dhaga पहनते समय विधि का पालन नहीं करते हैं, जिसके कारण उन्हें इसके शुभ परिणाम मिलने के बजाय अशुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। ध्यान रहे, kala dhaga पहनना जितना आपके लिए फायदेमंद होता है, उतना ही ज्यादा आपको नुकसानदेयक भी हो सकता है। शास्त्रों में कलाई में, पैर में अथवा गले में kala dhaga बांधने के विशिष्ट नियम बनाए गए हैं। अगर इन नियमों का पालन करके आप kala dhaga बांधते हैं तो आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। दोस्तों, कुछ लोग दूसरों के पैर में अथवा कलाई में बंधा kala dhaga देखते हैं तो खुद दुकान से खरीदकर अपने पैर में अथवा कलाई में kala dhaga बांध देते हैं। वे इसकी विधि का पालन नहीं करते हैं, जिस कारण से उन्हें इसका नुकसान उठाना पड़ता है। बिना विधि के पालन किए kala dhaga बांधना आपको बड़ी मुसीबत में डाल सकता है। आपके शरीर के किसी भी अंग पर kala dhaga बांधने से पहले उसकी विधि के बारे में जान ले और तभी पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ इसे अपने अंग पर धारण करे। शास्त्रों में kala dhaga बांधने के संबंधी जो नियम बताए गए हैं वे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। kala dhaga किस दिन बांधना चाहिए, किस स्थान पर बांधना चाहिए, kala dhaga बांधने के बाद कौन से मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, kala dhaga बांधने वालों को कौन से काम नहीं करने चाहिए। शास्त्रों के अनुसार अगर आप अपने हाथ में kala dhaga बांधते हैं तो आपको कुछ काम नहीं करने चाहिए, अन्यथा काले धागे का प्रभाव नष्ट हो जाता है।
ऐसे कई नियमों के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, इसीलिए आप शास्त्रों में बताए गए इन नियमों का पालन करके ही kala dhaga अपने शरीर के अंगों पर बांधे, तभी आपको इसके अनेक शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ राशियों को भूल से भी kala dhaga नहीं बांधना चाहिए। इन राशियों के लिए kala dhaga शुभ नहीं माना जाता है। तो चलिए जान लेते हैं काले धागे से संबंधित इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स के बारे में। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि kala dhaga क्यों बांधना चाहिए। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार kala dhaga नजर दोष अथवा नकारात्मक एवं बुरी शक्तियों से रक्षा के हेतु बांधा जाता है। मान्यता है कि काले धागे में इतनी पॉजिटिव पावर और एनर्जी होती है कि ये नकारात्मक शक्तियों को तुरंत ही नष्ट कर देता है। इसे बांधने वाले पर लोगों की बुरी नजर का असर नहीं होता। साथ ही ये धागा मनुष्य को ब्लैक मैजिक से बचाता है। कई लोग तांत्रिक की सहायता से टोन टोटके, काला जादू करनी आदि प्रकार की तांत्रिक क्रियाओं का प्रयोग करके दूसरों के जीवन को बर्बाद करने का प्रयास करते हैं। इस प्रकार के काले जादू से बचने के लिए अभिमंत्रित किया हुआ kala dhaga बांधना चाहिए। kala dhaga ऐसे काले जादू के असर को नष्ट कर देता है। अगर व्यक्ति को जीवन में बार बार असफलता मिल रही है, कितने ही परिश्रम करने पर भी नाकामी ही हाथ आ रही है, तो ये दूसरों की बुरी नजर के प्रभाव के कारण होता है। ऐसे समय में व्यक्ति को kala dhaga बांधना चाहिए। अगर व्यक्ति के परिवार में क्लेश है, पति पत्नी के रिश्ते को किसी की बुरी नजर लगी है, किसी ने काला जादू करके पति पत्नी के रिश्ते में दरार निर्माण की है, तो ऐसे समय में एक छोटा सा kala dhaga आपकी सभी मुश्किलें खत्म कर सकता है। अगर कोई व्यक्ति शनि दोष से पीड़ित है, शनि की कुदृष्टि से उसका जीवन अस्त व्यस्त हो गया है, तो शनि देव को प्रसन्न करने के लिए शनि देव के मंत्रों से अभिमंत्रित kala dhaga बांधा जाता है। अगर कोई व्यक्ति अथवा बालक बार बार बीमार पड़ता है तो यह लोगों की बुरी नजर का प्रभाव होता है। इससे बचने के लिए काले धागे का प्रयोग किया जाता है। अगर कोई व्यक्ति व्यसनों के अधीन है, अर्थात वह व्यक्ति बुरी आदतों में बुरी तरह से फंस गया है, उसकी आदतें छूट नहीं रही है, तो इसके लिए भी kala dhaga बांधा जाता है। ऐसे कई कारण हैं और परिस्थितियां हैं जिनसे बचने के लिए काले धागे का प्रयोग किया जाता है। आइए अब जान लेते हैं kala dhaga कब और कैसे बांधना चाहिए। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्रियों के अनुसार kala dhaga बांधते समय मनुष्य को विशेष सावधानी बरतनी चाहिए, नहीं तो ये शुभ परिणाम देने के बजाय अशुभ परिणाम दे सकता है।
अनजाने में बिना किसी विधि के kala dhaga बांधने पर ये आपकी ओर नकारात्मक शक्तियों को आकर्षित कर सकता है। दूसरों पर लगी बुरी नज़र को भी आपकी तरफ आकर्षित करके आपके जीवन में कई परेशानियां खड़ी कर सकता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार kala dhaga बांधने के लिए शनिवार का दिन ही सर्वोत्तम होता है, क्योंकि यह शनि देव का दिन है और काले रंग का संबंध शनि देव से होता है। शनिवार के दिन kala dhaga बांधने से इसके चमत्कारिक लाभ प्राप्त होते हैं। काले धागे को सीधे दुकान से खरीदकर अपने हाथ में बांधना नहीं चाहिए। kala dhaga खरीदकर इसे पहले शनि देव के मंदिर में जाकर शनि देव के चरणों में रखे और इसे शनि देव के मंत्र से अभिमंत्रित करे, उसके बाद ही इसे धारण करे। काले धागे पर नौ गांठें बांधकर ही इसे धारण करना चाहिए। यह धागा शरीर के अंगों पर बांधने के बाद शनिदेव के मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए, तभी यह धागा प्रभावशाली बनता है। यदि जीवन में आर्थिक समस्या है, अर्थात धन से जुड़ी समस्याएं हैं, तो शनिवार के दिन दाहिने पैर में kala dhaga बांधना चाहिए। इससे जीवन में सुख समृद्धि आती है और धन से जुड़ी परेशानियां समाप्त हो जाती है। यदि किसी व्यक्ति को पेट संबंधी परेशानी या बीमारी है तो उसे अपने पैर के अंगूठे में kala dhaga बांधना चाहिए। खासकर महिलाओं को अपने पैर के अंगूठे में kala dhaga जरूर बांधना चाहिए। इससे वैवाहिक जीवन में चल रही परेशानी दूर हो जाती है। ध्यान रहे, जिस हाथ में आप kala dhaga बांधते हैं उस हाथ में दूसरा कोई धागा ना पहने। कई लोग काले धागे के साथ लाल रंग का धागा बांधते हैं, जो कि गलत है। kala dhaga शनि देव का प्रतीक है, तो वही लाल धागा मंगल ग्रह का प्रतीक है। शनि और मंगल का टकराव आपके जीवन में परेशानियां खड़ी कर सकता है, इसीलिए इन दोनों धागों को एक साथ नहीं बांधना चाहिए। अगर घर में बुरी शक्तियों का वास है, घर में क्लेश है और भय लगने लगता है, घर में भूत बाधा है अथवा प्रेतों का वास है, तो अपने घर के मुख्य द्वार पर काले धागे को नींबू के साथ बांध दे। ये नकारात्मक शक्तियां घर छोड़कर चली जाएंगी। यदि अकारण ही धन का खर्च हो रहा है तो इससे बचने के लिए जिस स्थान पर आप अपना धन रखते हैं अथवा तिजोरी पर अभिमंत्रित किया हुआ kala dhaga बांधना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार kala dhaga महिलाओं को अपने बाएं पैर में और पुरुषों को अपने दाहिने पैर में बांधना चाहिए, तभी kala dhaga अपना प्रभाव दिखाता है। ज्योतिष शास्त्रियों के अनुसार इन दो राशियों के व्यक्तियों को kala dhaga भूल से भी नहीं पहनना चाहिए। पहली राशि है वृश्चिक राशि। इस राशि का स्वामी मंगल है और मंगल देवता को काला रंग अप्रिय होता है। kala dhaga बांधने से इनकी परेशानियां बढ़ सकती है।
दूसरी राशि है मेष राशि। इस राशि का स्वामी भी मंगल ग्रह है, इसीलिए इन्हें भी kala dhaga बांधना नहीं चाहिए। ये लोग अपने हाथ में लाल धागा बांधकर कष्टों से मुक्ति पा सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय शनि देव अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। आप सभी का धन्यवाद।